नमस्कार दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बहुत ही उपयोगी जानकारी। है दोस्तों, आप Unacademy india के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म पर घर बैठे india के टॉप educator के माध्यम से आप यूपी स्टेट के सभी एग्जाम की तैयारी UPSSSC, UPPSC, UPSI pre mains एक ही फीस में यहाँ पर तैयारी कर सकते हैं। साथ साथ यहाँ पर बिल्कुल फ्री वाली क्लासेस भी हैं। पहले आप फ्री वाली क्लासेस का एक्सपीरियंस लीजिए, आपको लगता है कि हमारे लिए उपयोगी है तो आप पेड क्लासेस भी ले सकते हैं, जहाँ पर ये रेफरल कोड है DEEPAKLIVE, जिसका एंटर करने पर आपको 10% का discount मिलेगा। ज़्यादा जानकारी के लिए वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें, वहाँ पर मेरी प्रोफाइल का लिंक है, जहाँ पर मेरी फ्री वाली क्लासेस भी हैं, क्लासेस जरूर देखिए। चलिए आज की वीडियो में आगे बढ़ते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से डेली हिंदी के मॉक टेस्ट में। दोस्तों आज हम 40 बहुमूल्य प्रश्नों की प्रैक्टिस करेंगे और आप भी अपना आकलन लगाइए कि आपकी हिंदी कितनी तैयार है। तो चलिए पहला प्रश्न देखिए, सीरियल नंबर 5 से यहाँ पर स्टार्ट हो रहा है। खड़ी बोली में सर्वप्रथम लोक कवि कौन माने जाते हैं? जबरदस्त प्रश्नों की श्रृंखला है, डेली आपको यहाँ पर वीडियोज़ मिलती है। तो खड़ी बोली में सर्वप्रथम लोक कवि माने जाते हैं दोस्तों, ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या है? डी, मैथिली शरण गुप्त जी। ठीक है, दूसरे प्रश्न को बढ़ते हैं, किस रस को रसराज कहा जाता है? तो दोस्तों ऐसा कौन सा रस है जिसे रसराज कहा जाता है? सही जवाब है दोस्तों श्रृंगार रस, और इसका स्थायी भाव क्या है दोस्तों? रति है। तो रसों के और उनके स्थायी भाव से भी आपके प्रश्न बनते हैं, तो ध्यान रखेंगे। और श्रृंगार रस के भी दो भेद होते हैं, एक तो संयोग श्रृंगार होता है, एक वियोग श्रृंगार होता है। ठीक है, ध्यान रखना आप लोग इसका, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। चलिए सातवां प्रश्न देखते हैं, हिंदी आकृति के दृष्टि से निम्नलिखित में से किस प्रकार की भाषा है? बहुत बार ये सारे प्रश्न आते हैं और मैं यहाँ पर आप लोग गारंटी देता हूँ, जितने भी मैं आप लोग को हिंदी प्रैक्टिस सेट देता हूँ, अगर आप सभी के सभी लगा लोगे ना तो मैक्सिमम क्वेश्चन के आंसरिंग आप एग्जाम में करके आएंगे। चलिए यहाँ पर देखिए सातवां प्रश्न आपसे कहा जा रहा है, हिंदी प्रयोग की दृष्टि से दोस्तों क्या है? श्लिष्ट योगात्मक है। ध्यान रखेंगे, श्लिष्ट योगात्मक या इसको हम, अ, वियोगात्मक भी कह सकते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। आठवां प्रश्न देखते हैं, अल्प प्राण ध्वनियों का समूह कौन सा है? तो दोस्तों प्राण मतलब यहाँ पर होता है मुख से निकलने वाली वायु, तो अल्प प्राण और महाप्राण कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। जिन ध्वनियों के उच्चारण में कम वायु मुख से निकलती है उन्हें अल्प कहा जाता है, ज़्यादा निकलती है महा कहा जाता है। तो अल्प प्राण, अ, ध्वनियों का दोस्तों जो समूह है उसका सूत्र है 1 3 5। ठीक है, 1 3 5 का नियम दोस्तों अगर हम यहाँ पर देखें तो ये आपका एक, एक तीन पाँच के नियम में आपका हर वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा शब्द क्या होता है? अल्पप्राण होता है, जिसमें से आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो आ-, आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी है, ये चवर का है, च ज य, ठीक है। और दूसरा और चौथा आपका क्या होगा? महाप्राण होगा, इस बात का ध्यान रखेंगे। चलिए बहुव्रीहि समास का उदाहरण कौन सा है दोस्तों? यहाँ पर देखिए बहुव्रीहि समास आपसे पूछा जा रहा है, बहुव्रीहि समास का उदाहरण कौन सा है? पंचवटी, करोड़पति, चतुर्भुज या चरण कमल। सही जवाब है दोस्तों चतुर्भुज, बहुव्रीहि समास का यहाँ पर है।
और इस शब्द में कोई भी शब्द दोस्तों क्या होता है, प्रधान नहीं होता है, दोनों शब्द मिलकर किसी नया तीसरे का अर्थ प्रकट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर चतुर्भुज मतलब है चार हैं भुजाएं जिनकी अर्थात विष्णु जी, ठीक है, ध्यान रखेंगे इसका। अगले प्रश्न को बढ़ते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर देखते हैं, सुमित्रा नंदन पंत को किस कृति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? सुमित्रा नंदन पंत जी को दोस्तों जो कृति थी उनके जिस पर ज्ञानपीठ पुरस्कार 1961 में मिला था वह थी चिदम चिदम्बरा। ध्यान रखेंगे ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका डी करेक्ट हो जाएगा। अगले प्रश्न को बढ़ते हैं, ग्यारहवां प्रश्न देखते हैं। सखी सहित हर्षि अतिरानी सुखत धानु पराजनु पानी, इस पंक्ति में अलंकार है। दोस्तों यहाँ पर देखिए जो ये अलंकार है इसमें क्या कहा जा रहा है, उपमेय में उपमान की संभावना व्यक्त की जा रही है और यहाँ पर क्या है, ये एक उत्प्रेक्षा अलंकार है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। और जहाँ कहीं भी आपको जनहु जाने मानो इस प्रकार से शब्दों का जो शब्द का प्रयोग मिलता है वहाँ पर ध्यान रखेंगे उत्प्रेक्षा अलंकार होता है, इसकी सिंपल सी पहचान है। अगले प्रश्न को बढ़ते हैं, जहाँ उपमेय का निषेध करके उपमान का आरोप किया जाए वहाँ पर होता है दोस्तों। तो जहाँ उपमेय का निषेध करके उपमान का आरोप किया जाता है दोस्तों वहाँ पर आपका होता है रूपक अलंकार। ध्यान रखेंगे क्या होता है, रूपक अलंकार, जिसे कहा कहा जाता है ना उसका मुख चंद्रमा जैसा है। तो अगर हम यहाँ पर क्या मुख चंद्र इस प्रकार से हो गया, चरण कमल, ठीक है। तो इस प्रकार से क्या होते हैं, उपमेय में उपमान का अभेद आरोप कहाँ किया जाता है तो वहाँ पर रूपक अलंकार होता है। चलिए अगले प्रश्न को बढ़ते हैं। तेरहवां प्रश्न देखिए क्या कह रहा है आपसे। तेरहवां प्रश्न की अगर अगर दोस्तों यहाँ पर बढ़े तो यहाँ पर आपका देखिए निम्नलिखित शब्दों में से एक का अर्थ तेल भी है। चलिए भाई यहाँ पर किसका अर्थ तेल होगा, तो अनेकार्थी शब्दों से भी यहाँ से प्रश्न बनेंगे आपके एग्जाम में। सही जवाब है दोस्तों देखिए ऑप्शन नंबर क्या है, स्नेह, तेल भी है, ठीक है। स्नेह का अर्थ तेल होता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे यहाँ पर। तो इस प्रकार से यहाँ पर ऑप्शन नंबर क्या होगा, सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों देखिए चौदहवें सीरियल पर है, निम्नलिखित बोलियों में से कौन सी बोली उत्तर प्रदेश में सामान्यतः नहीं बोली जाती? दोस्तों बोली से प्रश्न आते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश में जो बोली नहीं बोली जाती है दोस्तों वह है आपकी मैथिली, ठीक है। मैथिली बोली आपकी नहीं बोली जाती है और मैथिली बोली दोस्तों कहाँ पर बोली जाती है, बिहार में बोली जाती है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। जबकि अवधी, ब्रज, खड़ी बोली यूपी में बोली जाती है। चलिए यहाँ पर देखिए आपसे पूछा जा रहा है त्रुटिहीन हो तो यहाँ पर देखिए आपसे जो त्रुटिहीन हो तो डी पर चिन्ह लगाइए, यानी तो एरर डिटेक्शन का यहाँ पर क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। देखिए जब मोहन सभा स्थल पर पहुंचा तब सभा विसर्जन हो चुकी थी, ये इसमें कोई त्रुटि नहीं है। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए सभा विसर्जन नहीं हुई, यहाँ पर क्या होगा, सभा विसर्जित हो चुकी थी, ठीक है। इस प्रकार से यहाँ पर क्या होगा, क्रिया की जगह विशेषण होगा, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। सोलहवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, मिठास शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग है? चलिए भाई मिठास शब्द बताइए किस प्रत्यय का प्रयोग है, तो प्रत्यय जो कि बाद में लगते हैं। और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि मिठास में आपका क्या है, आस प्रत्यय है, ठीक है। यहाँ पर क्या हो जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। उच्चारण का संधि विच्छेद क्या होगा? उच्चारण तो संधियों से भी बहुत ज़बरदस्त आपके यहाँ पर प्रश्न बनेंगे। तो दोस्तों उच्चारण का होता है उत्धन चारण, और यहाँ पर कौन सी संधि कार्य कर रही है भाई? यहाँ पर व्यंजन संधि कार्य कर रही है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न ये देखते हैं यहाँ पर, अतः शब्द का समानार्थी पहचानिए। अतः शब्द का समानार्थी क्या होगा? अन्यथा अतएव परिणामतः अस्तु। तो इसका दोस्तों जो समानार्थी आपसे पूछा जा रहा है इसका शब्द होगा परिणामतः, ठीक है। यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। उन्नीसवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अमी का तत्सम रूप बताइए। अमी, तो दोस्तों अमी का तत्सम रूप क्या होता है? अमी मीन्स क्या होता है? अमृत होता है, तो ये तत्सम हो गया इसका, और आ, अमी का तत्सम रूप अमृत है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, तद्भव शब्द है, तो तत्सम तद्भव देशज विदेशज इंपॉर्टेंट प्रश्न बनेंगे। तो अभी यहाँ पर देखिए आपसे पूछा जा रहा है तद्भव की पहचान करनी है। सही जवाब है दोस्तों यहाँ पर क्या होगा? कांच। कांच क्या है? ये एक तद्भव शब्द है। और दोस्तों कांच का जो तत्सम शब्द होगा ये आपका होता है कांच, ठीक है। ये आपका जो लिखा जाता है आपका ये ऐसे लिखा जाता है कांच, ठीक है, कांच होता है इसका तत्सम, ध्यान ध्यान रखेंगे। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, तद्भव यहाँ पर नेक्स्ट प्रश्न है, बघेली बोली का संबंध किस उपभाषा से है? तो दोस्तों अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी ये आपके सभी क्या होते हैं? पूर्वी हिंदी के अंतर्गत यहाँ पर ये आते हैं, ध्यान रखेंगे पूर्वी हिंदी के अंतर्गत। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर देखिए, उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। देखिए धोखे भरे आधुनिक समाज में डॉट डॉट की प्रवृत्ति दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। तो यहाँ पर क्या होगा दोस्तों, धोखे भरे आधुनिक समाज में क्या होगा, प्रवंचन की प्रवृत्ति दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। तो यहाँ पर आपका क्या निकलेगा भाई, ये प्रवंचन होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। अगले प्रश्न को बढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न देखिए, विकास के लिए आर्थिक डॉट डॉट आवश्यकता होती है। तो विकास के लिए आर्थिक क्या होती है? विकास के लिए आपकी दोस्तों आर्थिक आत्मनिर्भरता होती है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। इनमें से किस छंद में प्रथम व अंतिम शब्द समान होता है? ऐसा कौन सा छंद होता है दोस्तों जिसमें पहला और अंतिम शब्द समान होता है? सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी कुंडलिया, जिसमें पहला अंतिम शब्द समान होता है। और यह क्या होता है? दोहा और रोला के छंद से मिलाने से यह आपकी कुंडलिया बनता है, ध्यान रखेंगे, ऐसे भी प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। बुढ़ापा एक प्रकार का अभिशाप है, रेखांकित शब्द की संज्ञा है। तो दोस्तों देखिए संज्ञा क्या होती है, अर्थ के आधार पर पांच प्रकार की होती है। और यहाँ पर बुढ़ापा आप देख रहे हो तो एक ये क्या हो गई, एक भाववाचक संज्ञा हो गई, ठीक है, भाववाचक संज्ञा हो गई है। अगले प्रश्न को बढ़ते हैं, कढ़ाई से गिरा चूल्हे में आ पड़ा का भाव है। तो एक लोकोक्ति मुहावरा कह सकते हैं, कढ़ाई से गिरा चूल्हे में आ पड़ा। तो यहाँ पर अगर आप देख रहे हैं तो एक विपत्ति से छूट कर दूसरी में आ पड़ना, ठीक है।
नेक्स्ट पर देखते हैं, प्रतिदिनम शब्द का समास विग्रह कीजिए। प्रतिदिनम का समास विग्रह क्या होगा? तो दोस्तों प्रतिदिनम बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, दिनम दिनम प्रति, ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका बी करेक्ट हो जाएगा। कला का अंतिम और सर्वोच्च ध्येय सौंदर्य है, वाक्य में कितने विशेषण हैं? चलिए देखिए यहाँ पर देखिए विशेषण और विशेष का कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होना चाहिए। संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले को विशेषण कहते हैं और जिसकी विशेषता बताई जा रही है अथवा अर्थात संज्ञा सर्वनाम उसको विशेष बोला जाता है। तो कला का अंतिम और सर्वोच्च ध्येय, तो यहाँ पर आप अगर विशेषण की देखेंगे, बात करेंगे दोस्तों, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, तीन विशेषण हैं, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कला का अंतिम सर्वोच्च ध्येय सौंदर्य है, तो अंतिम सर्वोच्च ध्येय, यहाँ पर ये क्या बन रहा है, यहाँ पर एक विशेषण बन रहा है, तो अंतिम हो गया, सर्वोच्च हो गया, ध्येय क्या है, सौंदर्य, ठीक है। तो अंतिम सर्वोच्च ध्येय यहाँ पर ये आपका सही होगा। अगले प्रश्न को बढ़ते हैं। नीचे दी गई पंक्तियों में पहली और अंतिम पंक्ति यानी कि पैरा जम्बलिंग है। चलिए यहाँ पर इसको मिलान करते हैं। एक पहले नंबर पर आपका ये आएगा, फिर लास्ट में ये आएगा। अब इसके बीच में हमको ये चारों को अरेंजमेंट करना है, ऐसे प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए जो सही जवाब होगा, देखिए पहले पे तो ये आ गया, एक आ गया, ठीक है। इसके बाद आपका होगा भौगोलिक सीमा में एक राष्ट्रीय चेतना, ठीक है, एक भौगोलिक सीमा में एक राष्ट्रीय चेतना लेकर रहने वाले व्यक्तियों की समष्टि ही क्या है, देश है। तो एक मीनिंगफुल अर्थ यहाँ पर आना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। अगले प्रश्न को बढ़ते हैं। अगला देखते हैं, निज भाषा उन्नति अह सब उन्नति को मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटे नहीं की सूल। इसमें छंद बताना है आप लोग को। देखिए तो यहाँ पर दोस्तों देखिए इसमें क्या है, इसमें एक जो छंद है, तो यहाँ पर आपको मात्राओं का भी ज्ञान होना चाहिए, लघु होना चाहिए, गुरु होना चाहिए, इस प्रकार से आपको काउंटिंग भी आनी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए ये एक दोहा है, ये दोस्तों क्या है, एक तो दोस्तों दोहा क्या होता है, एक आपका मात्रिक छंद है जिसमें चार चरण होते हैं, पहले और तीसरे यानी कि विषम चरण में तेरह तेरह और दूसरे और चौथे सम चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं, ध्यान रखेंगे। तो दोहा का उल्टा सोरठा भी होता है, यहाँ से भी आपसे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका ए करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बढ़ते हैं। यहाँ पर अलंकार आप सबको पहचानना है। सूर सूर तुलसी शशि उडगन केशवदास और कवि खद्योत सम जह जह तह करे प्रकाश। इसमें अलंकार कौन सा प्रयोग हुआ है दोस्तों? तो यहाँ पर दोस्तों देखिए जो अलंकार है यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, सूर सूर तुलसी। तो यहाँ पर देखते हैं कि अलग एक ही शब्द है जो दो बार प्रयोग है जिनका अर्थ अलग अलग होता है, ठीक है, दो बार प्रयोग। तो यहाँ पर सूर सूर देखिए आपका ये क्या है, जैसे कनक कनक ते सौगुनी, तो सूर शब्द दो बार आया जिसका अर्थ क्या होता है अलग अलग, एक तो सूर्य होता है, दूसरा सूरदास होता है। यहाँ पर आपका यमक अलंकार हो गया, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगले प्रश्न को बढ़ते हैं। जबरदस्त प्रश्न है, संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी, यह संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो दोस्तों इस संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस में यह वर्णित है और उसके जो कॉलम है सबखंड तीन सौ तिरालीस एक के अंतर्गत यह बोला गया है। चौदह सितंबर को मनाया जाता है हिंदी दिवस। अतरंग का सही विलोम है, ठीक है, तो अतरंग का दोस्तों जो सही विलोम होता है वह है आपका बहिरंग है, ऑप्शन नंबर बी।
वह कार मेरी है, इस वाक्य में कौन सा कारक है? तो कारक से भी प्रश्न आएंगे दोस्तों, कारक और से विभक्तियों से भी प्रश्न आएंगे। तो वह कार मेरी है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, एक संबंध बताया जा रहा है, वह कार मेरी है। तो इस प्रकार से यहाँ पर क्या निकल के आएगा, उसका उस कार से संबंध है। तो यहाँ पर क्या हो गया, संबंध कारक चिन्ह हो गया, ठीक है। और संबंध की जो अगर हम विभक्ति बोले का की के के का की के रा री रे, इस प्रकार से यहाँ पर होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य को चुनना है। चलिए क्वेश्चन को पढ़ते हैं। राम रोटी खाया है, राम ने रोटी खाया है, राम ने रोटी खाई है या राम रोटी खा ली है। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए जो सही जवाब बनेगा, राम ने रोटी खाई है, ऑप्शन नंबर सी। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ऑल नोटिफिकेशन दबा लीजिए ताकि हर आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। और चैनल पर अगर आप नए हैं तो आपको बता दूं कि डेली यहाँ पर आप लोग को स्टडी मटेरियल्स इस प्रकार से प्रोवाइड कराए जाते हैं, डेली प्रैक्टिस कराई जाती है जीएस, हिंदी और अदर सब्जेक्ट भी। तो निम्नलिखित में पुल्लिंग शब्द आपको नहीं है, यहाँ पर बताना है कौन सा शब्द पुल्लिंग नहीं है, यानी कि वह क्या होगा दोस्तों, वह स्त्रीलिंग होगा अगर पुल्लिंग नहीं है यहाँ पर तो। तो इस प्रकार से अगर हम देखें यहाँ पर क्या होगा, नकल, नकल की जाती है अगर वाक्य प्रयोग करेंगे, नकल हो रही है तो इस प्रकार से स्त्रीलिंग बन जाएगा यहाँ पर। अगले प्रश्न को बढ़ते हैं, थर्टी सेवन देखते हैं। चालीस प्रश्न बहुमूल्य लेकर आया हूँ और आप भी कमेंट करिए कितने प्रश्न आपके सही हुए। जिस पर अनुग्रह किया गया हो वाक्यांश के लिए प्रयुक्त शुद्ध एक शब्द है। तो दोस्तों जिस पर अनुग्रह किया गया हो उसके लिए कहा जाता है अनुग्रहित, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा, ये वाला आपका सही होगा, ध्यान रखेंगे, ठीक है। इसमें बहुवचन का प्रयोग हुआ है, निम्नलिखित वाक्यों में से किसमें बहुवचन का प्रयोग हुआ है? लड़का कहता है, लड़के ने कहा, लड़के लड़के से कहते हैं, लड़के ने लड़के से कहा। तो सही जवाब है दोस्तों यहाँ पर देखिए, लड़के लड़के से कहते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या हो गया, लड़के लड़के से कहते हैं, इस वाक्य में बहुवचन का प्रयोग हुआ है। और चले अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। प्रत्यक्ष में संधि बताना है। तो दोस्तों प्रत्यक्ष की अगर हम यहाँ पर संधि विच्छेद करें तो यहाँ पर क्या होगा, प्रतिधन अक्ष और यहाँ पर ई और आ के बीच में संधि होने पर दोनों स्वरों के स्थान पर या हो जाता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर कौन सी संधि होगी, ई को यण जी आप समझ गए होंगे, यहाँ पर क्या होगा, यण संधि होगी, ठीक है। अगले प्रश्न को बढ़ते हैं। दैत्यरी दैत्यारी एक उदाहरण है। तो दैत्यरी दैत्यारी दोस्तों जो उदाहरण है आपका यहाँ पर क्या होगा, दैत्य धन अरि दैत्यारी। तो यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि कार्य कर रही है, तो ये एक स्वर संधि का उदाहरण यहाँ पर होगा, ठीक है। नीलोत्पल शब्द में समास है, नीलोत्पल शब्द में समास बताना है आपको। तो दोस्तों देखिए नीलोत्पल शब्द का समास विग्रह करेंगे तो नीला है जो, यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, उत्पल। तो यहाँ पर विशेषण और विशेष का भाव आ रहा नीला है जो, ठीक है। तो कर्मधारय होगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा, सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 42 जो कि हमारा नेक्स्ट प्रश्न बनेगा सीरियल पे, और कुल टोटल 40 प्रश्न लेकर आया हूँ और डेली आपको प्रैक्टिस यहाँ पर कराता हूँ।
स्वाभाविक स्वागत, इन दोनों शब्दों में कौन सा उपसर्ग है? तो दोस्तों स्वाभाविक और स्वागत में अगर हम उपसर्ग की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों में क्या लगा है, स्वाभाविक में स्व है और स्वागत में सु, ठीक है। इस प्रकार से यहाँ पर क्या लगेगा, स्व और सु है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर दोस्तों सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से एक शब्द की वर्तनी अशुद्ध है। चलिए तो यहाँ पर देखिए दोस्तों उज्ज्वल है, कवित्री, कवित्री दो प्रकार से लिखे गए, मोक्ष है। तो एक प्रकार से यहाँ पर कवित्री, एक कवित्री गलत होगा और यहाँ पर दोस्तों ये वाली कवित्री क्या है, ये अशुद्ध है, जबकि कवित्री इस प्रकार से शुद्ध लिखा जाता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पर देखते हैं। अगले प्रश्न को महाश्वेता किसका पर्यायवाची है दोस्तों? महाश्वेता, तो महाश्वेता की दोस्तों अगर हम बात करें, देखिए ये जो पर्यायवाची हैं ये आपके सरस्वती जी की पर्यायवाची है, ऑप्शन नंबर बी। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, कुल 40 प्रश्न थे, कितने सही हुए, क्या 20 प्लस प्रश्नों को आपने सही किया है और नहीं सही हो रहे हैं 20 प्लस प्रश्न, तो आप मेहनत करिए और सारी चीज़ें मेहनत से ही पॉसिबल है दोस्तों। और डेली हम आपको प्रैक्टिस कराते रहेंगे और आप मैक्सिमम स्कोर करेंगे हिंदी में। निम्नलिखित में घोड़ा का पर्यायवाची शब्द नहीं है, तो यहाँ पर देखिए घोड़ा का पर्यायवाची शब्द नहीं है। यातुधन, यातुधन दोस्तों किसका होता है, राक्षस का पर्यायवाची होता है, जबकि अश्व सैंधव घोटा। तो ये था दोस्तों टॉप अगर बात करें हिंदी के डेली मॉक टेस्ट के क्वेश्चन की, और हम उम्मीद करते हैं कि क्वेश्चन काफ़ी उपयोगी हैं आपके लिए और आप डेली प्रैक्टिस करते रहिए और पढ़ते रहिए और आगे एग्जाम में आप बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे अगर आपकी हिंदी वीक है। तो वीडियो को हमेशा लाइक शेयर करिए, कोई भी सुझाव कमेंट हो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिए। किसी क्वेश्चन को लेकर कोई डाउट हो तो भी कमेंट करिएगा, सुझाव आपका हमेशा स्वागत है आपका। और चैनल पर नए हैं तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। इस वीडियो में बस इतना ही, थैंक यू.